मेरा नाम मनीष कुमार, प्रांतीय युवा प्रकोष्ठ बिहार कोऑर्डिनेटर, और मैं shantikunj haridwar पहली बार उन्नीस सौ पंचानवे में आश्विन नवरात्रा में नौ दिन के सत्र में हम चार भाई यहाँ आए और यहाँ के वातावरण से और नौ दिन के साधना के बाद हम लोगों ने ये संकल्प लिया कि बिहार में युवाओं के बीच इस अभियान को कैसे आगे बढ़ाया जाए। और हम लोग जब यहाँ से गए तो वहाँ हम लोगों ने एक युवा संगठन प्रज्ञा युवा मंडल के नाम से शुरुआत किया। उसके बाद धीरे धीरे हम लोगों की संख्या उसमें बढ़ने लगी, हम लोग वहाँ अभियान चलाने लगे और आज लगभग 26 साल इसमें बीत चुका है। लगभग ढाई लाख युवा इसमें पूरे बिहार में जुड़ चुके हैं कि देश के विभिन्न जगह पर ये जाके जहाँ भी गए हैं ये इस अभियान से जुड़े हैं और मिशन के अभियान को आप गति प्रदान कर रहे हैं। हम लोगों के इस अभियान में सबसे महत्वपूर्ण कार्य हम लोगों ने जो शुरू किया वो साधना से युवाओं को जोड़ने का काम, स्वाध्याय से जोड़ने का काम, और धीरे धीरे साधना और स्वाध्याय के आधार पर ये संगठन आज एक विकसित रूप धारण करते हुए चला गया। हमारे यहाँ पूरे बिहार, झारखंड, यूपी में यूपीएससी, बीपीएससी, बैंक, रेलवे की तैयारी करने वाले लगभग 10 से 12 लाख युवा वहाँ पटना में आते हैं। जो हम लोगों ने उनको टारगेट किया और ये प्लान किया कि इन सारे युवाओं को कैसे मिशन के बारे में गुरुदेव के विचार से जोड़ के और इनको भी gayatri pariwar के इस अभियान से जोड़ा जाए। तो हम लोगों ने सबसे पहले उनको उनके बीच जाके नुक्कड़ सभा के माध्यम से उनके क्लासरूम में जाके हमारे वॉलंटियर्स लोग और उनको बुला के कि साप्ताहिक वीकली प्रोग्राम हमारा जो रविवार को चलता है उसमें उनको लाते हैं। हर रविवार को लगभग डेढ़ से दो हज़ार युवा हमारे साथ एक साथ बैठते हैं संडे को और ध्यान करते हैं, उपासना करते हैं। उनको ला के और उनको ये बताने का हम लोग प्रयास करते हैं कि ये जो हमारा gayatri pariwar का अभियान है ये वैज्ञानिक अध्यात्मवाद से जुड़ा हुआ है और कैसे ये आपके जीवन में परिवर्तन ला सकता है और आपके भविष्य को उज्जवल बना सकता है। इन बातों से वो प्रभावित होकर हमसे जुड़ते हैं और हमसे जुड़ के वो हमारे साथ हो जाते हैं। फिर हम लोग उनको अपने साथ जोड़ के एक संडे जैसे आते हैं, दो संडे जब वो नए आते हैं तो पाँच दिन का एक स्पेशल कोर्स हम लोग चलाते हैं उनके बीच, जिसको हम लोगों ने ना, नाम दिया पर्सनालिटी डेवलपमेंट कोर्स, व्यक्तित्व परिष्कार की साधना। ये पाँच दिन में दस क्लासेज होते हैं जो हमारे युवा भाई लेते हैं। ये अलग अलग सब्जेक्ट पर होता है, shantikunj क्या है, ब्रह्मवर्चस क्या है, गुरुदेव के जीवन क्या है और आपके जीवन में कैसे अध्यात्म का प्रभाव से आप अपने को अच्छा बना सकते हैं, ये सारा चीज़ उसमें बताया जाता है। और पाँच दिन के बाद हम लोग उनसे एक एग्ज़ाम लेते हैं, टिक मार्क क्वेश्चन, सौ क्वेश्चन होता है कि आप यहाँ से जुड़ के आपको क्या क्या लगा, इसका हम लोग देखते हैं।
और उनका एक अनुभव लेते हैं अंतिम दिन कि आप gayatri Pariwar से जुड़े, हमारे युवा टीम से जुड़े, आपका क्या अनुभव है। तो उस अनुभव में जो बहुत सारी बातें ऐसे बताते हैं जो कहीं शायद वो शेयर नहीं कर पाएँ कि हम नशा करते थे, हम गलत आदतों के शिकार थे, पढ़ने के लिए आए थे, गलत संगति में उलझ गए, लेकिन यहाँ आने के बाद मेरा भविष्य बढ़िया बन गया। ऐसा वो अपना अनुभव लिखित में हम लोगों के पास देते हैं और उस अनुभव के आधार पर हम लोग ये देख रहे हैं कि युवाओं के भीतर आज अध्यात्म जो gayatri Pariwar के द्वारा उनके बीच फैलाया जा रहा है, ये बड़ा ही सफल अभियान युवाओं के बीच चलाया जा रहा है। हम लोग तो एक सबसे पहले ये करते हैं कि जैसे युवा हमारे बीच आते हैं तो उनको हम लोग जब पाँच दिन का उनके बीच चला देते हैं, उसके बाद एक टीम ऐसा हमारा है जो वर्क करने वाले युवाओं को हम एक जगह एकत्रित करते हैं और उनको हम ये समझाने का प्रयास करते हैं कि कैसे हम अपने भीतर एक Leadership क्वालिटी विकसित कर सकते हैं। लीडर का मतलब वो नेता वाला लीडर नहीं, गुरुदेव का जो सृजन वाला, सृजन के क्षेत्र में आगे बढ़ने वाला Leadership है, इसको कैसे कर सकते हैं और कैसे सबों को साथ लेके चलने को हम लोग उसका पूरा गुरुदेव के किताब से, विचार से उनको जोड़ते हैं कि कैसे अभी का समय महत्वपूर्ण है और उनको विभिन्न कार्यों में जहां उनकी रुचि होती है, गुरुदेव के बहुत सारे अभियान हैं, उसमें हम लोग उनको लगाते हैं, उनके ऊर्जा को उसमें लगाते हैं जिसमें उनका इंटरेस्ट होता है। हमारे यहाँ जितने भी पढ़ने वाले स्टूडेंट आते हैं, तैयारी करने वाले आते हैं, उनको हम लोग ये बताते हैं कि साहब कैसे आप अपने पढ़ाई की क्वालिटी, अपने पढ़ाई की गुणवत्ता को आप कैसे बेहतर कर सकते हो। आप कम से कम समय में ज़्यादा चीज़ों को समझने की कैपेसिटी ध्यान से और gayatri मंत्र से आपके भीतर कैसे विकसित हो सकता है, और आप अपने आप को कैसे एक सही दिशा में पॉजिटिव थिंकिंग के साथ मोटिवेट कर सकते हो। इसका लाभ ये मिला है कि आज हर साल बीपीएससी में, यूपीएससी में कितने छात्र हमारे रेलवे में, बैंक में हजारों के संख्या में लड़के हमारे जा रहे हैं। कई ज़िले में भी जो डीएम हैं वो हमारे युवा प्रकोष्ठ से जुड़े हुए हैं। रेलवे के बड़े बड़े पद पर हमारे युवा प्रकोष्ठ से जुड़े हुए हैं। इसी तरह बिहार के कई थानों का दरोगा जो बीपीएससी करके हमारे युवा प्रकोष्ठ से जुड़े हुए हैं और वो वहाँ जा रहे हैं। तो यहाँ आने से युवाओं के मन में ये भी लगता है कि एक अच्छे विचार, एक अच्छे सोच के साथ जुड़ने से हमारा कैरियर भी बढ़िया बनता है, हमारा जीवन भी अच्छा बनता है। इसलिए अधिक से अधिक संख्या में आज हमारे यहाँ युवा जुड़ते जा रहे हैं और बड़ी संख्या में बड़ी तेज़ी से जुड़ते जा रहे हैं। हमारे बीच जो जितने भी भाई आते हैं उनको सबसे पहले हम लोग ये कहते हैं कि हमारा जो ये आंदोलन है वो साधना पर आधारित आंदोलन है। तो आपके साधनात्मक मनोभूमि होनी चाहिए, आपका साधना करना अनिवार्य होना चाहिए और इसके लिए हम लोग उनको Meditation और gayatri मंत्र, ये दो चीज़ अनिवार्य रूप से कहते हैं कि जो हमारे सीनियर मेंबर होते हैं जितने, उन सबको ये अनिवार्य रूप से कहा जाता है कि आप एक घंटे का ध्यान और साधना आपको करना है, जिसका आधार बना के वो लोग करते हैं और वो उसका लाभ हम सब लोगों को मिलता हुआ चला जा रहा है। हम लोगों का जो मेन केंद्र है, हर रविवार को gayatri शक्तिपीठ पर मॉर्निंग में और इवनिंग में दो टाइम हमारे यहाँ शिविर चलता है, जिसमें दोनों टाइम में अलग अलग शिफ्ट में अलग अलग लड़के आते हैं और वो हज़ारों की संख्या में वो भाई आते हैं और उन सब भाइयों को हम लोग अपने बीच बैठाते हैं। फिर अलग अलग हमारे भाई लेक्चर देते हैं और नए लोग जो बिल्कुल होते हैं उनको एक अलग तरीके से हम लोग बताने का प्रयास करते हैं।
जैसे कुछ ये सोच के आते हैं कि चलो अच्छा मंदिर है जाके देखते हैं, लेकिन जब हमारे बीच हज़ारों युवाओं को देखते हैं तो उनको लगता है कि नहीं, ये कुछ यहाँ कुछ विशेष हो रहा है। और फिर उन युवाओं को जो हमारे व्यक्तित्व परिष्कार की साधना कर लेते हैं, उनको हम लोग बाल संस्कार शाला, जो भी लगभग बयालीस जगह हमारे पटना में चल रहा है, गरीब बच्चों को पढ़ाने का काम, जिसमें रिक्शा पुलर के बच्चे हैं, किन्हीं की माँ घर में काम कर रही है, ऐसे बच्चों को जो कोई नहीं पूछता था, उन बच्चों को पढ़ाने का पच्चीस से तीस हज़ार बच्चे अभी हमारे पढ़ रहे हैं बयालीस हज़ार बयालीस बाल संस्कार शाला में, जिसमें ये लोग पढ़ाने का काम करते हैं और उनको संस्कार देने का काम करते हैं। इस प्रोजेक्ट को देख के <coughs> अभी कई लोग बड़ा आश्चर्य करते हैं कि आप कैसे बिना पैसा के, बिना किसी एनजीओ के, ये डिवोशन इनके भीतर कहाँ से आता है। तो हम लोग उनको बताते हैं कि हम जो इनको ध्यान और gayatri मंत्र इन युवाओं को कराते हैं, उससे इनके भीतर एक ऐसा डिवोशन आता है कि हमें समाज के लिए, राष्ट्र के लिए कुछ सोचना चाहिए, कुछ करना चाहिए। ये बाल संस्कार शाला अभियान हमारा अभी काफ़ी जगहों पर चल रहा है और लड़के इससे काफ़ी प्रभावित हो रहे हैं। और उसमें से बहुत सारे भाई हमारे ऐसे होते हैं जो वहाँ नौ दिन की साधना, पाँच दिन की साधना करके फिर वो shantikunj में नौ दिवसीय साधना सत्र में आते हैं और यहाँ की संजीवनी साधना सत्र में भाग लेके और पूरे प्रोसेस को समझ के युग निर्माण का हमारा कार्य, gayatri pariwar का कार्य कैसे आगे बढ़ सकता है, इसके लिए एक सक्षम व्यक्तित्व के रूप में यहाँ से निकल के वो जाते हैं और क्षेत्र में वो अपनी महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। वो जहाँ भी रहते हैं अपनी महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। इसका लाभ यहाँ से हम लोगों को ये भी मिल रहा है कि बहुत सारे भाई जो बिहार के विभिन्न जगहों पर यहाँ से हमारे युवा प्रकोष्ठ से जुड़े, फिर shantikunj से जुड़े और वहाँ जाके उनका साथ साथ अगर कोई नहीं भी है तो एकाकी अपने कार्य को चलाते हैं और कुछ दिनों के बाद बहुत सारे अपने साथी सहयोगी को खड़ा कर लेते हैं। हमारे यहाँ पहले दिन जो भाई आते हैं फर्स्ट डे, तो उनको हम लोग मात्र ट्वेंटी मिनट, बीस मिनट की साधना की बात करते हैं कि बीस मिनट ध्यान और gayatri मंत्र से आप जोड़ लो, मात्र उनको first day बीस मिनट पर डे आप करो, इतना ही बताते हैं। लेकिन जो भाई हमारे पुराने हो जाते हैं उनको कम से कम एक घंटे की रोज़ साधना और नवरात्र का जो दोनों साधना है, इसमें सामूहिक साधना, हम अपने शक्तिपीठ पर ही लगभग ग्यारह सौ बारह सौ भाई एक साथ बैठ के सुबह और शाम ये दोनों साधना एक साथ करते हैं, जिसका जिस साधना का लाभ हमारे संगठन में सकारात्मक रूप में दिखाई पड़ता है। आपदा निवारण के क्षेत्र में भी हमारा युवा संगठन बहुत काम कर रहा है। जैसे अभी पिछले दिनों कोविड फैला तो कोविड में बहुत सारे घरों में जब कोविड हुआ तो लोगों को भोजन पहुंचाने का कार्य जो असंभव काम था, बहुत सारे घरों में लोगों को भोजन नहीं मिल रहा था, लेकिन हमारे भाइयों ने पटना में युवाओं ने उनको उनका घर घर उनको भोजन पहुंचाने का कार्य किया। ये असंभव और दुरूह कार्य इतने थे कि लोग कई बार आश्चर्य करते थे कि आप लोगों ने इतनी हिम्मत कैसे जुटाई, लेकिन उनको घर घर में पहुंचा के उनके भोजन व्यवस्था में करने का कार्य हम लोगों ने किया। बिहार में कई बार बड़े पैमाने पर बाढ़ की विभीषिका आती है, तो बाढ़ की विभीषिका में भी हम लोग पूरे टीम के साथ मेडिसिन और सारे चीज़ों को लेके उनके बीच एक वितरण का कार्य हमेशा चलाते रहते हैं। ये अभियान हम लोगों का चलता है। दूसरा एक रचनात्मक अभियान में हम लोग वृक्षारोपण अभियान में जो कार्य कर रहे हैं कि अधिक से अधिक संख्या में हमारे बिहार में वृक्ष लगे और हम लोग वृक्ष लगा के फिर ये भी संकल्प लेते हैं कि इस वृक्ष को बचाया कैसे जाए, वृक्ष की सुरक्षा कैसे हो। तो ये अभियान भी जन्मदिन और विवाह दिन पर भी हम लोग संकल्प कराते हैं कि अगर आपका जन्मदिन और विवाह दिन है तो आप अन्य कार्यक्रमों के साथ कम से कम आप एक वृक्ष लगाने का भी संकल्प लें, जिससे हमारा वृक्षारोपण आंदोलन भी बिहार में तेज़ी से फैल रहा है। गंगा स्वच्छता के अभियान के तहत भी हमारे बहुत सारे भाई, उसमें वीकली हम लोग पटना के कई घाटों पर एक साथ सारे भाई हमारे पहुंचते हैं और वहाँ सफाई भी करते हैं, साथ साथ लोगों को अवेयर भी करते हैं कि आप गंगा में गंदगी न डालें। और जगह जगह हम लोगों ने अपना एक पोस्टर भी लगा दिया है कि gayatri Pariwar के द्वारा इस घाट को गोद लिया गया है। लोगों को एक जन जागरूकता अभियान फैलाया जाए कि गंगा सफाई अभियान हम सभी का दायित्व है, माँ गंगा का सफाई करें। इसमें हमारा युवा टीम, युवा वाहिनी इस कार्य को भी बखूबी कर रहा है। एक तो हमारा सबसे एक टीम काम कर रहा है जो विचार क्रांति अभियान के नाम से काम कर रहा है। इसका ग्रुप पूरा विचार क्रांति का ग्रुप अलग है। वो जगह जगह गुरुदेव का साहित्य स्टॉल लगाते हैं और साहित्य स्टॉल के माध्यम से, गुरुदेव के विचार के माध्यम से उन तक वो विचार पहुंचाते हैं, जिससे वो अधिक से अधिक संख्या में हमसे जुड़ते हुए चले जा रहे हैं। झोला पुस्तकालय, झोला पुस्तकालय में एक टीम लगा हुआ है जो झोला पुस्तकालय लेके घर घर जाके लोगों को, युवाओं को मोटिवेट करके गुरुदेव के, के विचार को देके वो हमारे बीच लाने का प्रयास करते हैं। तो ये एक जोड़ने का एक सशक्त माध्यम है विचार क्रांति में साहित्य स्टॉल और झोला पुस्तकालय। हम लोग उनको अपनी ओर जो मोटिवेट करते हैं उसमें एक महत्वपूर्ण चीज़ ये होता है कि उनको ये बताना बता, हम लोग बताते हैं कि हम सारे युवा हैं और आप देख लो, उसमें हम लोग अपना उदाहरण भी देते हैं, अपने और अन्य भाइयों का भी उदाहरण देते हैं जो सारे युवा हैं। और सबसे बड़ी चीज़ है कि उनके मस्तिष्क में ये जो एक फीलिंग्स है कि मैं, gayatri Pariwar मतलब पूजा पाठ, ये तो कंप्लीट उनका दूर हो जाता है कि नहीं, ये एक युग निर्माण, ये एक अलग तरीके का है। और वो हमारे बीच जब आते हैं तो जैसे हम लोग कहते हैं ना तीर्थ यात्रा, तीर्थ का नाम सुनते बहुत सारे युवाओं के मन में, उनके अभिभावक के मन में ये भाव चला जाता है कि साहब तीर्थ मतलब जब हम बूढ़े हो गए या दिखाई नहीं पड़ रहा है या घुटने से चलने की स्थिति में नहीं है तब हमें तीर्थ। हम ये समाज में वहाँ हम युवाओं को बताने में सफल हुए हैं कि तीर्थ हमारा जो युवाओं का तीर्थ है वो shantikunj है। अभी 130 भाई हमारे यहाँ आए हुए हैं जो यहाँ युवापन उनके अंदर कैसे विकसित हो, उनके अंदर एक उनका जो रियल फोर्स है, रियल ताकत है, पॉजिटिव फैक्टर उसका कैसे उनके लाइफ में आगे बढ़े, इसका तीर्थ shantikunj से जुड़ने के बाद उनको इसका लाभ दिखाई पड़ने लगता है। और ये जब यहाँ से वहाँ जाते हैं तो अन्य लोगों को बड़े रूप में ये बताने में सफल होते हैं कि कैसे हम अपने जीवन में सफल हो रहे हैं। टेक्नोलॉजी का भी हम लोग उपयोग करते हैं, जैसे यूट्यूब के माध्यम से बहुत सारे भाई हमारे जो हैं प्रभावित होकर हमारे यहाँ पहुँचते हैं, कहते हैं साहब आप लोगों का कार्यक्रम यूट्यूब पर हमने सुना है, तो यूट्यूब के माध्यम से भी हमारे यहाँ आते हैं। तो ये टेक्नोलॉजी का भी प्रभाव उनके बीच है। अपने फेसबुक पेज के माध्यम से भी जो हम लोग प्रचार अभियान चला रहे हैं उसके माध्यम से भी लोग जुड़ते हैं। लेकिन मूल उनके घर जा जा के जो अभियान चलाया जाता है, इसका सबसे ज़्यादा इफेक्ट हम लोग देखते हैं कि वो मैन टू मैन ज़्यादा। इस बार हम लोग छब्बीसवां वर्ष वार्षिकोत्सव मनाए हैं। ये छब्बीस वर्षों से चल लगातार चल रहा है, छब्बीस वर्ष का ये पूरा हो चुका है। और मैं आपको ये भी बताना चाहूँगा कि 26 वर्षों में अगर कोई व्यक्ति ये पूछता है कि कोई व्यक्ति ने इसे चलाया है, तो मैं इन बातों से सहमत नहीं हूँ। व्यक्ति किसी चीज़ को दो साल, चार साल, पाँच साल चला सकता है। हम लोगों की अपनी एक अनुभूति है कि ये इसको कहीं ना कहीं परमात्मा चेतना, गुरु चेतना की शक्ति मिल रही है, जिससे हजारों के समूह में कई बार तो हम सबों को भी आश्चर्य होता है कि ये इतने सारे युवा यहाँ कैसे हमारे बीच आ जाते हैं और वो, और वो साधना से जुड़ जाते हैं, ध्यान से जुड़ जाते हैं और उनके जीवन में एक सकारात्मक चिंतन आना शुरू हो जाता है। तो ये हम लोग पिछले 26 वर्षों से लगातार इस कार्यक्रम को चला रहे हैं। लोग अपनी पूरी ताकत, पूरी शक्ति लगा के किसी कार्यक्रम में लगे हुए हैं और लग रहा है कि ये कार्यक्रम में जो हम चाह रहे हैं वो नहीं हो पाएगा और लगभग डिक्लेयर था कि ये नहीं हो पाएगा, असंभव है सरकार के द्वारा ये जगह हमें नहीं। तो मुझे अपना एक व्यक्तिगत अनुभूति है, उन्नीस ये 2014 में श्रद्धेय डॉक्टर साहब पटना आने वाले थे और गांधी मैदान हम लोगों को लेना था, लेकिन सरकार उसमें प्रॉब्लम कर रही थी और लगभग हो चुका था कि ये आपको नहीं मिलेगा। तो उसी क्षण हम लोग याद है haridwar shanti kunj आए और सजल सदा प्रखर प्रज्ञा के पास हमने कहा, हे गुरुदेव, हमारी जितनी शक्ति थी, ताकत थी, हमने तो लगा दिया, अब मुझे पता नहीं आगे क्या होना है, आप समझो। और आश्चर्यजनक घटना के रूप में मुझे अभी भी आश्चर्य होता है, जैसे यहाँ से वहाँ पहुँचे और उस ऑफिस में फिर पहुँचे कि भाई क्या हुआ, मेरे फाइल वापस कर दो, तो उनका आपका तो हो गया, आपका गांधी मैदान बुक कर दिया गया है। तो ये घटना अभी भी मुझे आश्चर्यचकित करता है कि ये कैसे हो गया था, लगभग सरकार की तरफ से नो हो गया था, हम लोगों का सारा प्रयास सफल। तो ऐसा कई बार छोटी मोटी घटनाएं से पता चलता है कि एक गुरुदेव की चेतना बड़ी सक्रिय होकर हम लोगों के बीच एक मदद के रूप में खड़ी रहती है। श्रद्धेय डॉक्टर साहब और श्रद्धेय जी जी का जो प्रेम, जो व्यवहार, जो हम लोगों को एक स्नेह, आज उसी का परिणाम है। यहाँ से इतना स्नेह श्रद्धेय डॉक्टर साहब बिहार पटना में कई बार गए और उनका स्नेह वहाँ भी मिलता रहे, और जब लग यहाँ हम लोग आते रहे, यहाँ जो स्नेह प्यार उनका मिला, उसी का परिणाम है कि आज हम लोगों को कार्य करने का एक ऊर्जा मिलता है, एक शक्ति मिलता है और कार्य कर सकें, ये संकल्प लेके यहाँ से हम लोग निकलते हैं और बेहतर कार्य वहाँ क्षेत्र में जाके हम लोग कर सकें।
हमारे YouTube channel Shantikunj video Gayatri Pariwar को Subscribe करें एवं Bell आइकन जरूर दबाएं ताकि gayatri pariwar की विभिन्न गतिविधियों की जानकारी आपको मिलती रहे।